आज हम बनाएँगे सुपर सॉफ्ट, सुपर टेस्टी सूजी के रसगुल्ले। तो चलिए टेस्टी से रसगुल्लों को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ली है और गैस को ऑन कर दिया है। आँच को हम धीमा ही रखेंगे और एक कप लेंगे सूजी। आप कोई सी भी सूजी ले सकते हैं, आपके पास जो हो, महीन वाली या फिर मोटी वाली। और साथ में लेंगे हम दो छोटी चम्मच घी। इसको धीमी आंच पर हम भूनेंगे। विशेष ध्यान रखें, हमें कोई कलर चेंज नहीं करना है, बस हमें इसका कच्चापन दूर करना है। अब देखिए हमारी सूजी भुन गई है, करीब मैंने इसे तीन चार मिनट भूना है। आप देख सकते हैं इसका हल्का सा कलर चेंज हुआ है। अब हम इसमें डालेंगे दूध। मैं यहाँ पर दो कप दूध ले रही हूँ और एक कप मैंने सूजी ली थी। दूध डालने के बाद सूजी हमारी बहुत ही जल्दी गाढ़ी हो जाती है, तो विशेष ध्यान रखें, लगातार चलाते रहें, लम्स नहीं पड़ने चाहिए। सूजी के रसगुल्ले इतने टेस्टी बनते हैं कि कोई पहचान भी नहीं पाएगा कि ये सूजी के बने हैं या फिर मावा के बने हैं। तो देखिए इस तरीके से चलाते हुए अब हमारी सूजी गाढ़ी हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे दो छोटी चम्मच चीनी। अब हम इसको चलाते हुए और गाढ़ा करेंगे और तब तक हम इसको चलाते रहेंगे जब तक ये तली छूटने न लग जाए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आप और भी वीडियो देखने के लिए मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर सकते हैं। अब देखिए हमारा सॉल्यूशन काफ़ी गाढ़ा हो गया है, तली छोड़ने लगा है। अब मैं इसको किसी प्लेट में निकाल लेती हूँ और थोड़ा सा हम इसे ठंडा होने देते हैं। अब देखिए मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है और जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम आगे की प्रोसेस करेंगे। अब देखिए हल्का सा ठंडा हो गया है ये और थोड़ा सा चिकनाई का हाथ लगा करके हम इसको मलेंगे, जिससे ये अच्छी तरीके से स्मूथ हो जाए। सूजी को स्मूथ करने के बाद इसमें मिलाएँगे हम एक टुकड़ा घिसा हुआ पनीर का। ये मैंने यहाँ पर एक टुकड़ा लिया है, इसको मैंने घिस लिया है, कद्दूकस कर लिया है। इसको हम इसमें मिलाएँगे। पहले हम पनीर को भी थोड़ा सा मल लेंगे और उसके बाद इस डो में हम इसको मिक्स कर देंगे। लीजिए इस तरीके से हमारा परफेक्ट डो बन करके रेडी हो गया है रसगुल्लों के लिए। अब हम इसमें से थोड़ा थोड़ा पार्ट लेंगे, एक नींबू के बराबर। ये आपको छोटे बड़े जैसे बनाने हो आप थोड़ा सा पोर्शन लें और इस तरीके से गोल गोल आप बना लीजिए। तो देखिए इस तरीके से हम बना करके रखते जाएँगे। तो देखिए इसी तरीके से मैंने सभी रसगुल्ले बना करके रेडी कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। अब चलिए चाशनी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ली है और इसमें लेंगे दो कप चीनी और उसी के साथ लेंगे हम चार कप पानी।
रसगुल्लों को पकाने के लिए हमें पतली चाशनी की आवश्यकता होती है, इसलिए हम कोई एक तार की, दो तार की चाशनी नहीं बनाएंगे, हम पतली चाशनी बनाएंगे। बस एक तरीके से गाढ़ी चिपचिपी चाशनी हमें तैयार करनी है। तो देखिए चार कप मैंने पानी डाल दिया है इसमें और इसे हम चढ़ा करके गाढ़ा करेंगे। और जैसे ही चाशनी में उबाल आ जाए, हम इसमें डालेंगे एक दो बड़ी चम्मच दूध। इससे इसमें जो भी इम्प्योरिटी होगी वो ऊपर आ जाएगी और उसको हम निकाल देंगे, जिससे हमारी एकदम से सफ़ेद चाशनी बन करके तैयार हो जाएगी। एक अच्छा सा टेस्ट देने के लिए आप इसमें दो तीन इलायची डाल सकते हैं खोल करके, आप चाहें तो केसर की लीव्स भी डाल सकते हैं। अब देखिए इसे उबलते हुए करीब तीन चार मिनट हो गए हैं और एक पतली चिपचिपी चाशनी हमारी रेडी हो गई है। हमें गाढ़ी चाशनी नहीं बनानी है। अगर हम गाढ़ी चाशनी बनाएंगे तो हमारे जो रसगुल्ले बनेंगे वो ठोस बनेंगे, यानी अंदर से स्पंजी नहीं बनेंगे। तो देखिए अब मैं इसमें सभी जो हमने अभी रसगुल्ले तैयार किए हैं, बॉल्स तैयार किए हैं, उनको डाल लेते हैं। और सभी बॉलों को डालने के बाद हम इसको पाँच मिनट तेज़ आंच पर पकने देंगे। देखिए देखते ही देखते ये जो बॉल्स हैं एकदम से फूल जाएंगी और पूरी कढ़ाई को देखिए इनने कवर कर लिया है। और पाँच से सात मिनट बाद हम इनको पीछे से चम्मच से इस तरीके से हिला देंगे, जिससे ये उलट पलट हो जाएं और चारों तरफ से ये पक जाएं। पहले हम इनको करीब हाई फ्लेम पर पाँच मिनट पकाएंगे, उसके बाद मीडियम लो कर देंगे। और देखिए इस तरीके से हम इन्हें करीब पाँच सात मिनट और पकाएंगे। अब देखिए इन्हें पकते हुए करीब दस बारह मिनट हो गए हैं। अब मैं फ्लेम को बंद कर देती हूँ और इनको ठंडा होने देती हूँ। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी। आप देख सकते हैं इस समय कितने बढ़िया लग रहे हैं, कितने बड़े-बड़े हो गए हैं। अब फ्लेम को बंद कर देते हैं और इनको ठंडा होने देते हैं। लीजिए हमारे सुपर टेस्टी सूजी के रसगुल्ले बन करके रेडी हो गए हैं। ये देखने में जितने सुंदर लग रहे हैं ना, खाने में भी उतने ही टेस्टी हैं। देखिए कोई पहचान भी नहीं पाएगा कि ये सूजी के बने हैं। आपका जब मन आए आप इस तरीके से सूजी के रसगुल्ले बना सकते हैं।